हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका किसान बागवान चैनल पे। तो आज का वीडियो है मेरा ड्रिंचिंग के रिगार्डिंग। बहुत से भाइयों के क्वेश्चन आ रहे थे कि ड्रिंचिंग किस दवाई की जो है हमें करनी चाहिए, क्या इसके बेनिफिट है, पूरा मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, ताकि इस तरह के जो वीडियो है आप लोगों तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों ड्रिंचिंग एक तो हमें यहाँ पर रूट बोरर की दिक्कत रहती है, वहाँ पर हमें ड्रिंचिंग करनी चाहिए। और दूसरी जो सबसे मेन दिक्कत रहती है वो है वुल्ली एफिड। वुल्ली एफिड जो है जड़ों में अटैक कर लेता है। अगर आपके पहले ऊपर था तो सर्दियों में जो है इसके अंडे नीचे ये जड़ों में रहते हैं और बाद में जो है ये फैल जाते हैं। तो इस वक्त अगर हम इतने ड्रिंचिंग के थ्रू मार दे तो हमारी जो जड़ें होती है उनमें जो है गांठें नहीं बनेगी। अगर वुल्ली एफिड रहेगा तो जड़ों में जो है गांठें हो जाएगी। गांठें होने की वजह से जो है हमारा पौधा है वो कहीं ना कहीं जो है उसकी ग्रोथ नहीं हो पाती, ग्रोथ जो है रुक जाती है। तो किसकी जो है मैं ड्रिंचिंग करता हूँ, क्या आपको करना चाहिए, आपको मैं पूरा बताऊंगा। तो आप ये देख सकते हैं, ये जो आपको दिख रही है श्री राम वालों की है, ये क्लोर प्लस आपको दिख रहा है। इसमें जो है क्लोरोफायरीफॉस जो है फिफ्टी परसेंट है, प्लस जो इसमें साइपर मेथिरन है जो वो इसमें फाइव परसेंट ई सी है। इससे जो है क्या हो जाता है कि जो मान लीजिए बोरर है वो अगर अंदर होगा, पौधे के अंदर होगा, तो ये जो है अंदर तक जो है अटैक कर लेता है। जो इसमें साइपर मेथेरिन है उसकी वजह से जो है ये काफ़ी बेनिफिशियल है, इसलिए जो मैं इसकी ड्रिंचिंग करता हूँ। और भी बहुत सी चीज़ों की जो है ड्रिंचिंग हो जाती है, की जाती है, पर मैं जो है इसकी जो है ड्रिंचिंग करता हूँ। और साथ में जिन बंदों के है जड़ें जो है सड़ रही है या बोल लीजिए कि जड़ें ख़राब होती है, तो आप लोग जो है ड्रिंचिंग के साथ इसमें जो है बेबिस्टीन भी जो है ऐड कर सकते हैं। आजकल जो है आप इसकी ड्रिंचिंग कर सकते हैं। जैसे आपको ये छोटा पौधा दिख रहा है तो इसके बिल्कुल तने के पास आप जो है गोला सा बना लीजिए और पानी जो वहाँ पर टिक जाए आपका। मैं आपको जो है बना के दिखा देता हूँ। जैसे ये है तो इस तरह से जो है आप गोला इसका बना ले बीच में, ताकि जो है पानी यहाँ पर जो है टिक जाए और इसकी जो है आप ड्रिंचिंग कर दे। ये छोटा पौधा है तो इसमें जो है आधा लीटर जो आप ड्रिंचिंग दो सौ लीटर में पानी में दवाई डालेंगे, उसमें से आधा लीटर जो है एक साल के पौधे जो इतनी से जिसका नीचे से तना है, आप जो है एक साल में है आधा लीटर डाल सकते हैं। उसके ऊपर जो थोड़ा बड़ा पौधा है, जैसे आपको आगे दिख रहा है ये नेक्स्ट वाला जो किल्टे के साथ पौधा है, इसमें जो आप एक लीटर डाल सकते हैं। बाकी बड़े पौधे तक जो है पाँच से दस लीटर तक जो है अपनी इच्छा से आप डाल सकते हैं। जितना भी आपके पास जो है लिक्विड बना हुआ है उसे आप इसमें डालें। इससे जो है आपको ये ये बेनिफिट हो गया, आपका पौधा जो है ग्रोथ में ज़रूर आएगा। अगर आपके गांठे जड़ों में है आपको दिख जाएगा, जब आप पौधा हिलाते हैं तो वो ज़्यादा हिलता भी है, उसमें इकट्ठी इकट्ठी सी जो है जड़ें रहती है, तो उसके लिए जो आजकल बेनिफिशियल रहता है, इससे आपका वुल्ली एफिड मर जाएगा।
और कुछ हद तक जो है ये आपके रूट बोरर पे भी जो है हेल्प करता है। बेविस्टीन आपने इसलिए डालना है, इससे जो है थोड़ा फंगल डिजीज़ जो जड़ों में होती है उस पर जो है रोकथाम कहीं ना कहीं हो जाती है और आगे जैसे ही बर्फ़ पड़ेगी तो दवाइयाँ जो है अंदर तक असर कर लेती है। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के जो वीडियो है आप लोगों तक पहुंचते रहे। आप हमें इंस्टा फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।